Welcome to Unique Coaching Centre. आज हम topic स्टार्ट करने वाले हैं सममित आव्यूह। सममित आव्यूह को हम लोग इंग्लिश में बोलेंगे symmetric matrix. Symmetric matrix होता है, होता क्या है, यदि किसी वर्ग आव्यूह का यानी ट्रांसपोज ऑफ मैट्रिक्स अगर मुझे वही अगर प्राप्त हो तो आपका क्या कहलाएगा, symmetric matrix. क्लियर है? अर्थात हम लोग बोल सकते हैं ए डैश इक्वल टू कितना, ए। तो सबसे पहले इसके डिफिनेशन को लिखेंगे। तो यदि, यदि किसी वर्ग आव्यूह, यदि किसी वर्ग आव्यूह, यदि किसी वर्ग आव्यूह का परिवर्त, परिवर्त आव्यूह, यदि किसी वर्ग आव्यूह का परिवर्त आव्यूह वही, वही प्राप्त होता है, वही आव्यूह क्या होता है, प्राप्त होता है, उसे सममित, सममित आव्यूह, सममित आव्यूह कहते हैं। अर्थात हम लोग लिख सकते हैं, अर्थात वर्ग आव्यूह, वर्ग आव्यूह सममित, वर्ग आव्यूह सममित आव्यूह होगा यदि, यदि हम लोग क्या लिख सकते हैं, ए डैश इक्वल टू कितना, ए। ध्यान देना, जहां या मैं ऐसे भी लिख सकता हूं या करके A I J equal to A J I for every I comma J. Clear है बच्चों? यानी हम लोग symmetric मैट्रिक्स किसे कहेंगे, यदि किसी वर्ग आव्यूह का यानी ट्रांसपोज ट्रांसपोज ऑफ मैट्रिक्स अगर मुझे वही प्राप्त होता है तो उसे हम लोग क्या बोलेंगे, सममित आव्यूह, सममित आव्यूह। अर्थात वर्ग आव्यूह सममित आव्यूह तभी होगा जब ए डैश इक्वल टू कितना, ए।
इसका एग्जाम्पल हम लोग समझते हैं। जैसे हम ए कोई मैट्रिक्स लेते हैं, ध्यान देना, सबसे पहले हम इसका प्रोसेस समझ लेते हैं। जैसे मैं डायगोनल में कुछ भी एलिमेंट ले लूँ, ए बी सी, क्लियर है। अब मैं यहाँ पे x, ठीक है, यहाँ y, ठीक है, यहाँ x और यहाँ z, सॉरी यहाँ पे आप y करिए, और यहाँ अगर मैं z लेता हूँ तो यहाँ भी क्या डालना पड़ेगा, z। ध्यान से समझिए, समझिएगा, symmetrics मैट्रिक्स के ये जो एलिमेंट्स हैं ये क्या होने चाहिए, बराबर होने चाहिए। इसी प्रकार यहाँ भी देखिए इनके एलिमेंट्स क्या होने चाहिए, बराबर होने चाहिए। और यहाँ भी समझ लीजिए इनके एलिमेंट्स क्या होने चाहिए, बराबर होने चाहिए। ये मैं आपको ट्रिक बता रहा हूँ क्योंकि अगर आपको कभी भी symmetric मैट्रिक्स का एग्जाम्पल लिखना होगा तो आप ऐसे ही लिखना, क्योंकि जब मैं इसको ए डैश निकालूंगा, ध्यान से समझना, ए डैश निकालूंगा, देखना मुझे वही मैट्रिक्स मिलेगा। मैं रो को मैं किस में लिखने वाला हूँ, कॉलम में, ए एक्स वाई। इसी प्रकार X B Z, X B Z, इसके बाद Y Z C, Y Z C. अब देखिए A X Y, A X Y, X B Z, X B Z, Y Z C, Y Z C, यानी ये दोनों मैट्रिक्स क्या हैं, इक्वल हैं। तो हम लोग बोल सकते हैं ए डैश बराबर कितना, ए। अगर ए डैश बराबर ए होगा तो क्या होगा, symmetric मैट्रिक्स होगा। क्लियर है। अगर मैं कोई एग्जांपल्स लूँ, बी इक्वल टू मैंने लिया एग्जांपल्स, ध्यान देना, one two three two six eight three eight five. अब ध्यान देना, मैं इसका क्या निकालूंगा, बी डैश निकालूंगा। अगर मैं बी डैश निकालूंगा, बी डैश कैसे निकलता है, रो को हम लोग क्या करते हैं, कॉलम में लिखेंगे। इसी प्रकार टू सिक्स एट होगा, इसी प्रकार थ्री एट फाइव। अब ध्यान दीजिए इनके एलिमेंट्स को आप मैच करिए, one two three, one two three, two six eight, two six eight, three eight five, three eight five. अर्थात हम लोग लिख सकते हैं यानी बी डैश बराबर बी। तो इस प्रकार का मैट्रिक्स आपका क्या होता है, symmetric मैट्रिक्स होता है। क्लियर है। तो इसको आप नोट करिए, वीडियो पॉज करके।
तो बच्चों,
विषम सममित आव्यूह होता क्या है, इसको हम लोग इंग्लिश में बोलते हैं skew symmetric matrix. यदि किसी वर्ग आव्यूह का यदि किसी वर्ग आव्यूह का परिवर्त आव्यूह स्वयं का क्या हो, ऋणात्मक हो, स्वयं का क्या हो, ऋणात्मक हो, तो आपका क्या कहलाता है, skew symmetrics कहलाता है। क्लियर है? अर्थात हम लोग बोल सकते हैं यदि कोई वर्ग आव्यूह विषम सममित होगा जब ए डैश इक्वल टू कितना, माइनस ए। ठीक है, तो सबसे पहले हम इसको, इसके डेफिनेशन को लिखेंगे और फिर समझेंगे। यदि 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 किसी वर्ग आव्यूह, यदि किसी किसी वर्ग आव्यूह, यदि किसी वर्ग आव्यूह का परिवर्त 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 स्वयं का ऋणात्मक, स्वयं का ऋणात्मक, स्वयं का ऋणात्मक हो तो वह विषम सममित, विषम सममित स्वयं का क्या हो, ऋणात्मक हो, तो वह विषम सममित आव्यूह, विषम सममित आव्यूह कहलाता है, विषम सममित आव्यूह कहलाता है। अर्थात हम लोग बोल सकते हैं, अर्थात एक वर्ग आव्यूह, एक वर्ग आव्यूह विषम सममित, विषम सममित, विषम सममित आव्यूह, विषम सममित आव्यूह होगा, होगा यदि, यदि हम लोग क्या बोल सकते हैं, ए डैश इक्वल टू कितना, माइनस ए, या हम ऐसे लिख सकते हैं A I J equal to minus A J I for every I comma J. Clear है बच्चों? यानी किसी भी मैट्रिक्स का अगर हम लोग ट्रांसपोज निकालें और जो मैट्रिक्स मुझे मिलेगा वो स्वयं का क्या हो, ऋणात्मक हो, तो हम लोग इसको बोल सकते हैं इसकी symmetrics मैट्रिक्स, अर्थात ए डैश इक्वल टू कितना, माइनस ए। तो देखिए सबसे पहले हम इसके मेथड को समझते हैं।
जैसे मैंने ए लिया ए मैट्रिक्स, ठीक है, सेम उसी प्रकार लेंगे। अब ध्यान देना इसमें होता क्या है, डायगोनल के सभी एलिमेंट्स क्या होते हैं, ज़ीरो होते हैं। डायगोनल के सभी एलिमेंट्स क्या होंगे, ज़ीरो होंगे। अगर यहाँ मैं x लिखता हूँ तो मैं यहाँ माइनस एक्स लिखूँगा। अगर मैं यहाँ y लिखूँ तो यहाँ क्या लिख डालूँगा, माइनस वाई। क्लियर है। अब ध्यान देना, अगर मैं यहाँ z लिखता हूँ तो यहाँ क्या डालूंगा, माइनस जेड। क्लियर। ये ज़रूरी नहीं है कि आप इधर ही माइनस करिए, आप किसी भी साइड आप माइनस प्लस लिख सकते हैं, ठीक है। आप ध्यान दीजिए, अगर मैं इसका ए डैश निकालूं, क्या निकालूं, ए डैश, यानी रो को मैं किस में लिखूंगा, कॉलम में लिखूंगा। रो को मैं किस में लिखा, कॉलम में, फिर माइनस एक्स ज़ीरो जेड, इसी प्रकार माइनस वाई माइनस जेड और फिर कितना, ज़ीरो। अब ध्यान देना बच्चों, अगर इस मैट्रिक्स में अगर मैं माइनस कॉमन ले लूँ, क्या ले लूँ, माइनस कॉमन, तो ध्यान देना मुझे वही मैट्रिक्स मिलेगा, ज़ीरो, ये प्लस हो जाए एक्स वाई, इसी प्रकार ये क्या होगा, माइनस होगा, और ये ज़ीरो होगा, और ये क्या होगा, जेड होगा, और ये क्या आएगा, माइनस होगा, और ये माइनस जेड, और ये कितना, ज़ीरो। आप देखिए जो ए वाली मैट्रिक्स थी हमारी वही सेम टू सेम मिल रही है, तो हम लोग ए डैश इक्वल टू कितना लिख सकते हैं, माइनस का ए। क्लियर है, इतना समझ में आया? तो कोई भी आप एग्जाम्पल लीजिए, बट डायगोनल के एलिमेंट्स क्या होने चाहिए, ज़ीरो होने चाहिए। चलिए हम कुछ एग्जाम्पल समझ लेते हैं, ध्यान देना बच्चों। इसकी symmetrics मैट्रिक्स समझने के लिए जैसे मैंने कोई बी मैट्रिक्स लिया, अब देखिए हमें एग्जाम्पल लिखना है, डायगोनल के सभी एलिमेंट्स क्या कर दीजिए, ज़ीरो करिए। यहाँ अगर मैं माइनस टू लिखता हूँ तो यहाँ मैं क्या डालूंगा, टू। अगर मैं यहाँ थ्री लिख रहा हूँ तो यहाँ क्या लिखूंगा, माइनस थ्री। अगर मैं यहाँ फोर लिख रहा हूँ तो यहाँ क्या लिखूंगा, माइनस फोर। ठीक है, अब इसका आप बी डैश निकाल लीजिए, क्या निकालेंगे, बी डैश। हम लोग करते क्या हैं इसमें, रो को हम लोग कॉलम में लिखते हैं ज़ीरो माइनस टू एंड थ्री। इसी प्रकार टू, फिर कितना, ज़ीरो, फिर माइनस फोर, अब इसके बाद माइनस थ्री, फोर, फिर ज़ीरो। अब इसमें हमें करना क्या है, माइनस कॉमन लेना है, यानी ज़ीरो माइनस टू ये प्लस हो जाएगा। इसी प्रकार कितना लिख सकते हैं, यानी ये प्लस होगा, ये ज़ीरो और ये क्या होगा, माइनस फोर होगा। इसी प्रकार ये माइनस थ्री होगा, ये प्लस फोर होगा और ये ज़ीरो। अब जो बी वाली मैट्रिक्स है यानी ज़ीरो माइनस टू और थ्री, इसको मैच करिए, सभी एलिमेंट्स क्या होंगे, मिल रहे हैं। तो इसके स्थान पे मैं क्या लिख सकता हूँ, बी लिख सकता हूँ। तो यहाँ पे मुझे मिला क्या, बी डैश इक्वल टू कितना, माइनस बी। तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, skew symmetrics, symmetric matrix. Clear है? यानी skew symmetric matrix होता क्या है, किसी भी मैट्रिक्स का अगर हम लोग ट्रांसपोज लें और हमें मूल आव्यूह का यानी नेगेटिव अगर प्राप्त होता है तो आपका क्या कहलाता है, विषम सममित आव्यूह। क्लियर है? तो इसके बाद हम यानी orthogonal matrix यानी समकोणा, समकोणाकार आव्यूह क्या होता है इसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो इसको प्लीज़ आप नोट। यानी समकोणाकार आव्यूह होता क्या है, इसको हम इंग्लिश में बोलेंगे ऑर्थोगोन, orthogonal matrix. तो यदि किसी वर्ग आव्यूह, यदि किसी वर्ग आव्यूह में हम किसी यानी उसी मैट्रिक्स अगर हम लोग क्या करें, मल्टीप्लिकेशन करें और हमें क्या प्राप्त हो, इकाई आव्यूह, जिसे हम लोग बोलते हैं तत्समक आव्यूह। यानी परिवर्त आव्यूह में हम उसी आव्यूह से अगर मल्टीप्लिकेशन करें और हमें प्राप्त क्या हो, यानी आइडेंटिटी मैट्रिक्स प्राप्त हो, तो आपका क्या कहलाता है, यानी orthogonal matrix. अर्थात हम लोग बोल सकते हैं A dash into A equal to कितना, आई। क्लियर है बच्चों? तो ध्यान देना, सबसे पहले हम लिखते हैं डिफिनीशन इसका। यदि, यदि किसी वर्ग, यदि किसी वर्ग आव्यूह, यदि किसी वर्ग आव्यूह में परिवर्त, परिवर्त, परिवर्त आव्यूह से, परिवर्त आव्यूह से गुणा करने पर, गुणा करने पर, गुणा करने पर तत्समक, तत्समक आव्यूह, तत्समक आव्यूह प्राप्त हो, हो उसे, उसे समकोणाकार, समकोणाकार आव्यूह कहते हैं, समकोणाकार आव्यूह कहते हैं। अर्थात हम लोग बोल सकते हैं, अर्थात A dash into A equal to कितना, आई। क्लियर है बच्चों?
तो समकोणाकार आव्यूह होता क्या है, यानी orthogonal matrix. यदि किसी वर्ग आव्यूह में हम लोग किससे मल्टीप्लिकेशन करें, यानी ट्रांसपोज ऑफ मैट्रिक्स से अगर हम मल्टीप्लिकेशन कर दें हमें क्या मिल जाए, आइडेंटिटी मैट्रिक्स मिलता है, तो हम उसको क्या बोलेंगे, orthogonal matrix. इसका हम एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे, जैसे हम ए इक्वल टू ले लेते हैं sine alpha cos alpha, sine alpha cos alpha minus cos alpha sine alpha. Clear है। अगर हम इसका क्या निकाल लें, डैश निकाल लें, ए डैश, तो डैश निकालेंगे तो रो को हम किस में लिखेंगे, कॉलम में। रो को किस में लिखेंगे, कॉलम में, यानी साइन अल्फा कॉस अल्फा फिर कितना, माइनस कॉस अल्फा फिर कितना, साइन अल्फा। क्लियर है। अब इनका हमें करना क्या है, मल्टीप्लिकेशन निकालना है। क्या निकालना है, multiplication, A dash into A. A dash की वैल्यू कितनी है, साइन अल्फा, फिर कितना, माइनस कॉस अल्फा, इसके बाद कॉस अल्फा फिर साइन अल्फा। अब इनका हम मल्टी यानी ए, ए भी, ए वाली भी मैट्रिक्स रखेंगे, ए वाली मैट्रिक्स रखा मैंने। अब इनका हमें करना क्या है, मल्टीप्लिकेशन करना है। मल्टीप्लिकेशन देखिए रो बाई कॉलम होता है मल्टीप्लिकेशन। साइन अल्फा का साइन अल्फा हम जब मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो साइन स्क्वायर अल्फा प्लस, इसी प्रकार माइनस कॉस अल्फा किसमें करिए, यानी कॉस स्क्वायर अल्फा प्लस हो जाएगा। अब इसका मल्टीप्लिकेशन इसमें होगा, यानी कितना मिलेगा, साइन अल्फा कॉस अल्फा फिर माइनस, यानी minus sine alpha cos alpha. Clear है। अब यानी सेकेंड रो का मल्टीप्लिकेशन होगा, यानी sine alpha into cos alpha फिर कितना, minus sine alpha into cos alpha. Again इसका मल्टीप्लिकेशन करिए, यानी कॉस स्क्वायर अल्फा प्लस हम्म, यानी साइन स्क्वायर अल्फा। अब ये वाली वैल्यू क्या होंगी, कैंसिल हो जाएंगी और हमें मिलेगा क्या, ध्यान देना, sine square alpha plus cos square alpha one होगा, अगेन ज़ीरो फिर ज़ीरो अगेन फिर कितना होगा, वन होगा। तो इसको हम लोग बोलेंगे क्या, आई बोलेंगे। हम लेके क्या चल रहे थे, A dash into A equal to कितना, आई। अगर हम ट्रांसपोज मैट्रिक्स में अगर हम किसी वर्ग आव्यूह से मल्टीप्लिकेशन किए तो मुझे मिला क्या, आइडेंटिटी मिल गया, तो आपका क्या होगा, orthogonal matrix. तो आज के लेक्चर में हमने सबसे पहले symmetric matrix के बारे में डिफिनेशन सीखा, इसके बाद विषम सममित क्या होता है, इसके बाद समकोणाकार आव्यूह क्या होता है। तो इसके एग्जाम्पल हम एक्सरसाइज 3.3 में डिस्कस करेंगे और वहाँ कुछ न्यूमेरिकल्स लगाएंगे भी। तो आज का लेक्चर हम यहीं पे फिनिश करते हैं। यदि आप हमारे चैनल्स पे नए हैं तो please like, subscribe and share करना ना भूलें। Thank you very much.